नमस्कार, मैं हूं पूजा चौधरी और आप देख रहे हैं HM news. कोई भी कानून ऐसे रातों रात नहीं बन जाता है बिना किसी योजना या प्रॉपर तैयारी के। किसानों के खेत और फसल कॉर्पोरेट के हाथों पर सौंपने का खाका बहुत पहले ही खींचा जा चुका था। कॉर्पोरेट इसके लिए अपनी तैयारी पूरी कर चुका था। इसके बाद ही केंद्र की आरएसएस भाजपा सरकार ने किसान विरोधी कृषि कानून बनाए। इस बात की पुष्टि भाजपा शासित हरियाणा के पानीपत जिले के नौल्था गांव में 100 एकड़ जमीन में बन रहे अडानी कृषि गोदाम से होती है। इसे इस तरह समझिए कि सरकार ने असम में पहले डिटेंशन कैंप बनवाया, फिर एनआरसी करवाया। इसी तरह देश भर में बन रहे तमाम डिटेंशन कैंप देश में एनआरसी होने की आहट देते हैं। ऐसे ही अडानी द्वारा कृषि गोदाम बनाना इस संदेह को बल देता है कि कृषि कानून कॉर्पोरेट के लिए ही लाया गया है। पानीपत जिला के इसराना तहसील के गांव नौल्था में अडानी ग्रुप ने 100 एकड़ से ज्यादा जमीन 2 साल पहले खरीदी हुई है, जहां अब रेलवे ट्रैक, सड़क व मंडी का कार्य जारी है। गोहाना के गांव मुंडलाना व कैथल में भी ऐसे ही जमीन अडानी ग्रुप द्वारा खरीदी गई है, ऐसी सूचना है। नौल्था के पूर्व सरपंच ईश्वर सिंह का कहना है कि करीब 1 साल पहले हमारे गांव की जमीन ये कहकर अधिग्रहित की गई कि गांव में रेलवे के डिब्बे बनाने का कारखाना बनेगा। शाहपुर गांव से उस समय प्रेम सिंह नामक एक डीलर आया था। उसने 35 लाख प्रति एकड़ के हिसाब से जमीनों के दाम निर्धारित किए। गांव वालों को लगा कि सरकार जमीन ले रही है तो जो दे रही है ले लो, नहीं तो वो जमीन तो वैसे भी छीन ले। एक तरह से लोगों को अपनी जमीन देने के लिए दबाव बनाया गया, लेकिन स्थानीय विधायक से लेकर सांसद तक किसी ने इसे अपनी उपलब्धि नहीं बताया तो लोगों को संदेह हुआ। 40-50 एकड़ जमीन अधिग्रहित होने के बाद लोगों को मालूम चला कि उनकी जमीनें अडानी ग्रुप ले रहा है, तो लोगों ने अपनी जमीनें देने से मना कर दिया। अब जिन किसानों ने अपनी जमीन रोक दी उन्हें 1.5 करोड़ 2 करोड़ देकर उनकी जमीनें खरीद ली गई। पूर्व सरपंच बताते हैं कि मांजरा मोड़ से 2 रास्ते जाते हैं, दोनों रास्तों को इन्होंने कवर कर लिया है, यानी ये सारी जमीनें उनकी योजना में शामिल है और वो किसी न किसी तरह से अब ये सारी जमीनें ले ही लेंगे। अभी तक इन्होंने 100 एकड़ जमीन अधिग्रहित कर लिया है, 100 एकड़ और जमीन अभी उन्हें चाहिए। अडानी ग्रुप अपना गोदाम बना रही है और गोदाम तक रेलवे लाइन बिछा रही है। उनके गोदाम से माल लद कर सीधे दूसरे राज्यों और विदेशों में जाएगा। नौल्था गांव के लोगों का कहना है कि सरकार ने पूर्व योजना के तहत जमीनें कॉर्पोरेट अधिग्रहित करवा दी थी और अब कृषि कानून बनाकर कॉर्पोरेटर को अपनी मंडियां बनाने की मंजूरी दे रही है। सरपंच आगे बताते हैं कि हमारे गांव में मिट्टी खोदना या फैक्ट्री लगाने की आज्ञा नहीं है, उसके बावजूद ये सारा काम हुआ है। स्पेशल इकोनॉमिक जोन बनाया गया है। इसका अर्थ ये है कि यहाँ केंद्र और राज्य सरकार के कानून लागू नहीं होते, यानी कि पूरा इलाका अडानी को दिया जाना है।
इसलिए अपने कानून लगा दिया कि कोई यहां आकर बोल न सके। सारे रास्ते बंद कर दिए गए, ना कोई शिकायत होगी ना कोई बात होगी। सोनीपत जिले में मोरलाना गांव है, वहां पर भी यही हो रहा है। नफे सिंह नामक बुजुर्ग स्थानीय निवासी बताते हैं कि जमीन किसानों को धोखे में रखकर ली गई। लोगों का कहना है कि लगभग 100 एकड़ जमीन अधिग्रहित करने के बाद उस पर निर्माण कार्य तेजी से चालू कर दिया गया, जबकि लगभग 100 एकड़ और जमीन की तलाश की जा रही है। ऐसे में ग्रामीणों में सुगबुगाहट है कि अडानी समूह नौल्था गांव में निजी मंडी बनाने जा रहा है। इसी सिलसिले में अभी 100 एकड़ जमीनें और खरीदने की बात चल रही है। जीटी रोड पानीपत रोहतक से ये गांव कनेक्ट है, बिल्कुल सामने रेलवे लाइन है। जमीन पर अडानी इनिशिएटिव का बोर्ड लगा है, लेकिन कंपनी का कोई अधिकारी बात नहीं कर रहा है। सिविल ड्राइंग उनके पास है, लेकिन उनकी बात नहीं हो रही है। इस इलाके में अडानी ग्रुप के इस प्रोजेक्ट के लिए हजारों पेड़ काटे गए हैं, लेकिन प्रशासन चुप है। तो ये थी आज की हमारी खास खबर। इसी प्रकार की खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए HM news.